ये है आपका 2023 का हिंदी का 801 डीवी कोड का बिल्कुल वायरल पेपर। और हाँ, इस पेपर का मैं बहुत ज़्यादा एनालिसिस किया हूँ, 10 दिनों तक लगातार पाँच पाँच छः छः घंटे एनालिसिस किया हूँ। और इस पेपर को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है, इसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं जो हर साल रिपीट करते हैं। गारंटी दे रहा हूँ कि इस पेपर से आपका पचास अंक आज की इस वीडियो में बिल्कुल फिक्स करा दूंगा, एकदम वादा करके बोल रहा हूँ कि पचास अंक बिल्कुल फिक्स करा दूंगा। इसमें ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं जो हर साल बोर्ड में रिपीट करते हैं, कोई सा भी पेपर उठाकर देख लीजिएगा। अगर आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन बता रहा हूँ वो किसी पेपर में अगर ना दिखे तो कहना, हर एक पेपर में वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक साल पूछे जाते हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपका ये जो पेपर होगा इसी से 2024 में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पढ़ देखिए पढ़ने के तो आप बहुत ज़्यादा पढ़ने लगेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा पढ़ेंगे तो आपका मार्क्स नहीं आ पाएगा। क्यों नहीं आ पाएगा? ये आप जो पेपर का पैटर्न होता है वो नहीं समझ पाते हैं। कहा जाता है कि रेगिस्तान में कितना भी ज़्यादा मेहनत कर लेंगे तो वहाँ से पानी नहीं निकलेगा। तो आप, आपको पैटर्न को समझना है। पेपर जो यूपी बोर्ड बनाता है ना, उसका अगर पैटर्न समझ लेते हो तो देखिए ये क्या कहते हैं एग्जामिनर, एग्जामिनर जो आपके कहते हैं क्या है ना कि इस पेपर से ही, एक ही पेपर से बहुत सारे पेपर को घुमा घुमा कर बना देते हैं, लेकिन बच्चों को पता नहीं चलता है कि हाँ किस पैटर्न पर ये पेपर बनाते हैं। यदि आज की इस वीडियो को देख लेते हो तो यही सारी चीज़ों का पोल खोल देने वाला हूँ, पूरा पैटर्न आपको क्लियर करा दूंगा। और जो बताऊंगा नहीं आया तो कहना, नहीं आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके चले जाइएगा। हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ कि इसी में से प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए पूरा एनालिसिस लिया हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आइए, यहाँ पर आपके खंड अ पूछे जाते हैं जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बहुविकल्पीय प्रश्न में इस दस प्रश्नों की जिम्मेदारी मैं नहीं लूंगा, पहले बता दे रहा हूँ। ये दस प्रश्न आपके पूछे जाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर इसकी जिम्मेदारी नहीं लूंगा। लेकिन यहाँ से ग्यारहवें से जो आपका आता है ग्रामर वाला पोर्शन, इसकी जिम्मेदारी मैं ले रहा हूँ कि ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। कैसे पूछे जाएंगे वो तो अभी बताऊंगा, जस्ट बताऊंगा। वीडियो में पचास अंक बिल्कुल फिक्स करा दूंगा, बीस नंबर की मात्र आपको तैयारी करनी है। कैसे करना है देखिए, यहाँ पर सबसे पहले प्रश्न पूछ रहा है ना कि करुण रस का स्थायी भाव है, बताइए। देखिए करुण रस का स्थायी भाव होता है क्या, शोक होता है। और आप समझिए, समझिए आपके सिलेबस में दो ही चीजें हैं, समझिए यही चीज इंपॉर्टेंट है। दो है करुण रस, एक और हास्य रस है और एक करुण रस है, ठीक है ना। तो हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है और करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। तो इससे आपके ये नंबर फिक्स हो गए कि नहीं हो गए। यहाँ पर ये हर साल पूछे जाते हैं, यही पूछे जाएंगे, या तो यहाँ पर हास्य कर देगा या फिर यहाँ पर करुण कर देगा, ठीक है ना। या फिर इससे रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे देखिए हास्य रस में खुशी का भाव उत्पन्न होता है और करुण रस में जो होता है शोक का भाव उत्पन्न होता है। रुकिए एग्जाम्पल आपको देता हूँ, करुण रस का एग्जाम्पल देखिए कि मरी खोए भुजंग सी जननी फंसा पटक रही थी शीश, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। यानी कि मणि खोए भुजंग सी जननी, यानी कि देखिए मणि खोई है ना, यानी कि उसको दुख का भाव हो रहा है ना, तो वहां पर करुण रस हो जाएगा। तो ऐसे भी प्रश्न पूछ दिया जाएगा कि मणि खोए भुजंग सी जननी फंसा पटक रही थी शीश, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश।
उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है, ठीक है ना, इस तरीके से भी पूछ सकता है। तो याद रखिए करुण रस जहां पर होगा वहां पर शोक का भाव होगा और हास्य रस जहां पर होगा वहां पर हंसने का भाव होगा, यानी कि खुशी का भाव होगा। तो इससे आपके एक नंबर यहाँ पर फिक्स हो गए, बहुत आसान तरीके से फिक्स होंगे। बस बस थोड़ी देर आपको इस वीडियो को देखना है। यहाँ पर दे रहा है चरण कमल बंदो हरिराय उपयुक्त पंक्ति में अलंकार है। तो देखिए आपके सिलेबस में तीन अलंकार है, उपमा, रूप, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार। यही तीन अलंकार है, तीनों को समझ लीजिए, यहाँ पर भी एक नंबर आपका फिक्स हो जाएगा। देखिए उपमा अलंकार में होता क्या है कि उपमा अलंकार में उपमा दी जाती है, यानी कि कोई भी जो होता है उसकी उपमा दी जाती है। कैसे दी जाती है समझिएगा। उपमा अलंकार में जो होता है ना कि मतलब कि किसी भी वस्तु का किसी से तुलना कर दिया जाता है तो वो उपमा हो जाता है। जैसे हरिपद कोमल कमल से, ठीक है ना, यानी कि हरि के जो पद हैं वो कोमल है, कमल से भी कोमल है, यानी कि हरि की उपमा दी जा रही है कि हाँ भाई हरि के पद जो हैं वो कमल से भी कोमल है, यानी कि उनको थोड़ा मतलब हाई लेवल कर दिया जा रहा है, यानी कि उनकी साफ साफ पर कहें तो उनकी बड़ाई कर दी जाए, ठीक है ना, उनको ऊंचा दिखा दिया जाए, वहां पर उपमा अलंकार हो जाएगा। अच्छे से समझ लीजिए। और जहां पर रूपक अलंकार, जहां पर कोई भी कोई भी भेद ना हो, समानता दिखा दी जाए कि एक समान है, दोनों भाई एक ही हैं, समानता दिखा दी जाए, वहां पर रूपक अलंकार। जैसे यहाँ पर देखिए चरण कमल बंदौ हरि, यानी कि कमल चरण जो है यानी कि कमल के समान है, किसके, हरि के, यानी कि हरि के चरण जो है कमल के समान है, यानी कि हरि के चरण को कमल के एकदम समान बताया गया, तो रूपक अलंकार हो जाएगा। यहाँ पर जो है उसकी उपमा दी जाएगी, यहाँ पर एक समान बताया जाएगा। और उत्प्रेक्षा अलंकार जो होगा ना, इसका ट्रिक समझ लीजिए, इसका ट्रिक है मनो मानु जनु जानहु, ये चार वर्ड लिख लिख लीजिए, मनु मानो जनु जानू, ये चार वर्ड याद रखेंगे तो आपका ये क्लियर हो जाएगा। जहां पर भी जैसे देखिए एग्जाम्पल, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परियो प्रभात, यानी कि मनो यहाँ पर आया ना, यहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। और यही तीन आपके अलंकार आपके सिलेबस में है, तीनों को तैयार कर लोगे। यहाँ पर जैसे बताया वहां पर एक नंबर यहाँ पर भी फिक्स हो जाएगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भले टाइम लगेगा लेकिन सब कुछ समझ कर जाना है। यहाँ पर अगला करें, यह समातिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं, इसके प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती है, ग्यारह और तेरह परियति होता है। यह लक्षण किस छंद का है? तो देखिए यहाँ पर आपके सिलेबस में दो ही है, रोला है और सोरठा है, दोहा नहीं है ना बरवे है। आपके रोला और सोरठा है, तो रोला में देखिए रोला में चार चरण होते हैं और सोरठा में भी, भी चार चरण होते हैं, लेकिन रोला क्या होता है कि चार लाइन में लिखा जाता है, एक दो तीन और चार, चार लाइन में रोला लिखा जाता है, और सोरठा एक और दो लाइन में लिखा जाता है, लेकिन बीच बीच में कामा इसमें रहता है तो चार चरण हो जाते हैं। तो समझिएगा आसान तरीका से कि रोला जो होगा चार लाइन में होगा, सोरठा दो लाइन में होगा, सोरठा जो होता है दोहा के जैसे ही होता है। तो इस ट्रिक से आप समझ जाएंगे कि नहीं। तो इसमें चार दिखाया गया कि अगर ग्यारह और तेरह परियति होगा तो ये आपका रोला हो जाएगा। तो यही एक नंबर यहाँ पर भी फिक्स हो गया। देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार नंबर यहाँ पर अभी तुरंत का तुरंत आपको फिक्स करा दिया। बहुत ज्यादा अभी नंबर फिक्स कराने, बस आपको थोड़ा देर तक रुकना है आपको वीडियो में। यहाँ पर कह रहा है पर्यावरण में उपसर्ग है। उपसर्ग क्या होते हैं, जो पहले लगते हैं पर्या में परि उपसर्ग है, परि प्र प्राव सम अनु निस निस दूर दूर बी आंगनी अधि सुप्रति परि अभि उपूत, बाईस उपसर्ग होते हैं। बाईसों को याद कर लीजिए, मैं याद रखा हूँ, आप भी याद कर लीजिए, रट जाइए उसको। और यहाँ पर आपका एक नंबर फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर परि उपसर्ग है जो है पर्यावरण में, ठीक है ना।
उसके बाद यहाँ पर पंद्रह नंबर में महानता शब्द में प्रत्यय, यहाँ पर एक उपसर्ग से पूछा जाएगा और एक प्रत्यय से पूछा जाएगा। तो प्रत्यय क्या होता है, जो बाद में लगता है। तो महानता में क्या बाद में लगा है, तो शब्द को तोड़िए, महान, यहाँ पर महान एक शब्द बन रहा है कि नहीं, यहाँ बाद में ता आ रहा है तो ता यहाँ पर प्रत्यय हो जाएगा, एक नंबर ये भी फिक्स हो गया यहाँ पर भी। और यहाँ पर समास से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कैसे पूछे जाएंगे, देखिए समास आपके सिलेबस में दो है, द्विगु है, द्वंद्व है। द्विगु यानी कि द्विगु जो होता है संख्यावाची होता है, जैसे चौराहा, चौराहा संख्यावाची है ना, यहाँ पर दशानन, दस जो है, दस क्या है, दस यहाँ पर आपके संख्या है तो द्विगु हो जाएगा, ठीक है ना। और द्वंद्व जो होता है, ये देखिए द्वंद्व समास ऐसे होता है कि ये पहले और दूसरे शब्द के बीच में हाइफन लगा होता है और पहला और दूसरा शब्द एक दूसरे के उल्टे होते हैं द्वंद्व समास में। तो ये आपका दो नंबर फिक्स होएगा कि नहीं, तो देखिए यहाँ पर सुख और दुख, सुख और दुख एक दूसरे के उल्टे हैं और इसमें हाइफन लगा है तो आपका कौन सा समास हो जाएगा, द्वंद्व समास। एक नंबर ये भी फिक्स हो गया, हर साल ये पूछा जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक परिवाची शब्द भी पूछा जाता है, तो परिवाची आप अपने से याद कर लीजिएगा, अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, इसका कोई फिक्स मार्क्स नहीं है। अभ्युदय में संधि विच्छेद है, संधि विच्छेद बहुत ज्यादा आसान होता है और हर साल पूछता है। संधि विच्छेद यानी कि शब्दों को तोड़ देना, अभ्युदय को तोड़िए, अभि प्लस उदय यानी कि अभ्युदय हो जाएगा। यहाँ पर संधि विच्छेद आप बहुत आसान तरीके से कर ले जाओगे। और मधु शब्द में पंचमी विभक्ति और एक वचन है, मधुना हो जाएगा। यहाँ पर विभक्ति याद कर लीजिए दो चार, आपका ये नंबर फिक्स हो जाएगा। पठिष्यता में धातु रूप लकार एवं वचन है, पठि पठ धातु का ये रूप याद कर लीजिए ना, पठ धातु का पांचों रूप याद कर लीजिए, यहाँ पर द्विवचन मध्यम पुरुष हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ये जो ग्रामर वाला पोर्शन है इसका दस नंबर तो हमने फिक्स करा दिया अच्छे तरीके से। और ये भी देख लीजिए बाई चांस हो सकता है कि इनमें से भी तीन चार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं बोर्ड एग्जाम में। दस नंबर वो पक्का करा दिया और कम से कम बता रहा हूँ चार नंबर की इनमें से तो पूछे ही जाएंगे, भले कितना भी कोई सा भी पेपर बना दिया जाए चार नंबर जरूर से पूछा जाएगा। तो समझ लीजिए चिंतामणि के रचयिता आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, पंच परमेश्वर के लेखक हैं प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है लहरों के राजहंस, शेखर एक जीवनी उपन्यास के लेखक है धर्मवीर भारती अपनी खबर आत्मकथा है पांडे बेचन शर्मा उग्र की, जल्दी बता रहा हूँ, ठीक है ना। भूषण किस युग के कवि हैं, रीतिकाल के। ललित ललाम किसके हैं, मतीराम के। बहुत ज्यादा अभी आगे बताना है इसलिए फास्ट थोड़ा कर रहा हूँ, ठीक है ना। यशोधरा रचना है मैथिली शरण गुप्त की, आंगन के पार द्वार है सच्चिदानंद वात्स्यानंद हीरानंद अज्ञेय की, दीपशिखा काव्य संग्रह है महादेवी वर्मा की। तो इन इनसे चार नंबर पूछे ही जाएंगे, कितना भी कर लीजिए चार नंबर के पूछे जाएंगे, यानी कि दस नंबर ग्रामर का और प्लस चार नंबर इधर वाला फिक्स करा दिया, चौदह नंबर आपके बहुविकल्पी से फिक्स करा दिया कि नहीं करा दिया। अभी देखिए अभी बहुत कुछ फिक्स कराना है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये खंडवा आता है, खंडवा में यहाँ पर गद्यांश दिए जाते हैं, यहाँ पर गद्यांश दिए जाते हैं, तो इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं लूंगा, आपसे एक ही बता बात साफ बात बता दे रहा हूं, लेकिन जिम्मेदारी यहाँ पर ले रहा हूं, थोड़े देर में आपको बताऊंगा इसका ट्रिक की चाहे कोई सा भी गद्यांश आ जाए आप कैसे सॉल्व करेंगे, लास्ट में बताऊंगा। लेकिन मैं ये नहीं बताऊंगा कि हाँ क्लियर नहीं बता सकता कि यही आएगा, इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि ये आपसे धोखा हो सकता है, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ पहले प्रश्न की, और यहाँ पर जो दूसरा प्रश्न आता है वो उसकी भी जिम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि ये पद्यांश से आता है। ये बारह नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं ले रहा हूं, क्योंकि ये कोई गारंटी नहीं है कि यही पूछे जाएंगे। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इनको तैयार कर लीजिएगा, बताऊंगा कैसे तैयार करना है, ये भी फिक्स नंबर है, बस बता दूंगा, उस तरीके को फॉलो कर लेना आप लोग। यहाँ पर क्योंकि मैं खुद हिंदी में 94 नंबर लाया हूँ, तो भाई साहब समझ सकते हो आप, ठीक है ना। यहाँ पर ये तक ले आ गया पद्यांश वाला, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आता है तीन नंबर में पूछा जाता है संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, दो प्लस तीन यानी कि पांच नंबर का ये है। संस्कृत गद्यांश आता है, संस्कृत गद्यांश के लिए यहाँ पर ये भी पांच नंबर आपका फिक्स हो गया। कैसे, दो चैप्टर तैयार कर लीजिए, दो चैप्टर भारतीय संस्कृति, भारतीय संस्कृति जो आपका चैप्टर है वो, और आपके जो वाराणसी चैप्टर है, वाराणसी या फिर भारतीय संस्कृति छोड़िए तो वीरा भारतीय संस्कृति या फिर वीरा वीरेण पूजते, वीरा वीरेण पूजते। यहाँ पर दो, दो तीन चैप्टर तैयार कर लीजिए, और ये नहीं भी तैयार करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, वाराणसी चैप्टर तैयार कर लीजिए। वाराणसी चैप्टर यदि आप तैयार कर लेते हो, वाराणसी चैप्टर यदि आप तैयार कर लेते हो तो गारंटी देता हूँ कि इन्हीं में से पूछे जाएंगे, पांच नंबर ये आपका बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। वाराणसी चैप्टर के जितने भी संस्कृत दिए गए हैं, मतलब कि जो चार पांच लाइन में दिए जाते हैं स्टांजा, सबको तैयार कर लीजिए। यहाँ पर देखिए ये वाराणसी चैप्टर से ही पूछा गया है, देखिए यहाँ पर ये ऐसा नगरी वाराणसी चैप्टर का ही है, ये तो वाराणसी चैप्टर से ही पूछा जाता है, तो इसको तैयार कर लोगे तो आपका पांच नंबर ये फिक्स हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर चलिए, यहाँ पर आगे चलिए, यहाँ पर कहेगा कि दिए गए पद्यांश में से किसी एक पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। आपके ये श्लोक दिए रहेंगे, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक मिनट का वेट कीजिए, मैं आपको श्लोक लिखा हूँ, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने पांच श्लोक लिखा है। पांच श्लोक कौन सा है? मरणम मंगलम मंगलम यत भूषित विष्णुम कपिनम यत कौशम साकाशी के निमियते, एक ये तैयार कर लीजिए। अब बंधम मरणम वापि जो वापि पराजय उभयत समो वीर वीर भाव ही वीरता, एक ये तैयार कर लीजिए। और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, यही तीनों श्लोक तैयार कर लीजिए, बहुत ज्यादा आसान है। ये तीन श्लोक आप तैयार कर लोगे। यहाँ पर देखिए ना, दो यहाँ पर दिया है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, माता गुरुतो भूमि खाद पिचोथा मन शीघ्रम व्रता चिंता बढ़ोतरी त्रिनाथ, यानी कि ये दो तैयार कर लो और ये ये दो तैयार कर लो कि मरणम मंगलम यत भुविस्त भूषणम कपिनम यत कौशम साकाशी के नियते, और यहाँ पर एक बंधनम मरणम वाला तैयार कर लो कि बंधनम मरणम वापी जो वापी पराजय उभयत समवीर भाव ही वीरता। यहाँ पर श्लोक ये चार बताया, चार तैयार कर लो, आपका पांच नंबर बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। और इन्हीं चारों में से यहाँ पर एक लास्ट में आपका आता है श्लोक लेखन आएगा, अभी तुरंत बताऊंगा। श्लोक लेखन आता है, उसको भी इन्हीं चारों में से चारों को तैयार कर लोगे तो एक जरूर दो, दो देगा तो दो नहीं रहेगा। तो वहां पर पूछा जाता है कि जो आपके प्रश्न पत्र में ना आया हो उसको लिखना है, तो वो भी आपका फिक्स हो जाएगा, यानी कि पांच नंबर ये और दो नंबर वो। यहाँ पर डायरेक्ट लिख देता हूँ, सात नंबर ये फिक्स हो जाएगा। सब नंबर को मैं जुड़वाऊंगा आगे, ठीक है ना। सात नंबर ये फिक्स हो गया। अब देखिए खंड काव्य आपके आते हैं, खंड काव्य जो आपके जिला में लगता हो, बहुत सारे खंड काव्य दिए हैं, जो आपके जिला में लगता हो उसको तैयार कर लोगे, आपका तीन नंबर बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तीन नंबर आपका बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। देखिए जो भी आपके जिला में लगता हो, ये बहुत सारे खंड काव्य दिए गए हैं, तो मैं बता नहीं सकता हूँ कि कौन से जिले का कौन सा खंड काव्य है। आपके जो जिला में लगता है अपने टीचर से पूछकर आपको तैयार कर लेना है ये खंड काव्य, ठीक है ना।
उसके बाद आइए, उसके बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है खंड, यहाँ पर छुआ का क वाला। यहाँ पर पूछा जाएगा कि लेखक का जीवन परिचय देते हुए प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन लेखक का तैयार कर लो, गारंटी देता हूँ, हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ कि नहीं आएगा तो जिंदा जला देना, ठीक है ना। यहाँ पर तीनों को तैयार कर लो, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय का और यहाँ पर जयशंकर प्रसाद का, तीनों तैयार कर लोगे। बोर्ड में कोई भी एग्जामिनर ऐसा नहीं आ पाएगा जो इसको नहीं देगा, तीनों में से एक जरूर रहेगा, ठीक है ना। हर साल आता है। मैं खुद यहाँ पर देखिए, मैं यूपीएमएसपी का यहाँ पर मॉडल पेपर डाउनलोड किया हूँ, देखिए यहाँ पर इसमें भी दिया होगा, देखिए यहाँ पर दिया है ना, देखिए यहाँ पर डॉक्टर जयशंकर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तीनों में से आया कि नहीं, दो आया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद। देखिए ना, आपको ये करना ही है, कोई ये कर दोगे, हर साल पूछा जाता है, बस आपको ये तैयार कर लेना है, पांच नंबर का ये, और एक कवि का भी आता है और एक रचना लिखने को, ठीक है ना। तो कवि में गोस्वामी तुलसीदास, रसखान, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा, ये तीनों को तैयार कर लोगे। देखिए तीन को तैयार कीजिए, बता रहा हूँ, गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास और महादेवी वर्मा, यही तीनों तैयार कर लीजिए, ये चारों को छोड़िए, तीन बता रहा हूँ, गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास और महादेवी वर्मा, तीनों को तैयार कर लीजिए। गारंटी देता हूं कि बोर्ड का कोई सा भी एग्जामिनर आएगा तो यही तीनों को, मतलब तीनों में से एक तो जरूर रहेगा, पांच नंबर ये आपका हो जाएगा। देखिए यहाँ पर भी मॉडल पेपर में भी इसको दिया गया है, गोस्वामी यहाँ पर तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत और महाकवि सूरदास। मैंने बताया ना, तीनों में से कोई एक ना एक जरूर रहेगा, आपका पांच नंबर बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर पांच नंबर यहाँ पर इसके और पांच नंबर इसके, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पांच नंबर या और पांच नंबर, दस नंबर ये फिक्स हो गए कि नहीं हो गए। बहुत ज्यादा आसान होता है हिंदी का पेपर पैटर्न समझ लेना है। और इसको तो मैंने बताया कि श्लोक लेखन आता है, यहाँ पर दो नंबर आपको बता ही दिया कि उच्चारों तैयार कर लोगे तो दो नंबर ये भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद ये जो आपका पोर्शन आता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये वाला पोर्शन, यहाँ पर ये वाला पोर्शन जो होता है संस्कृत में यहाँ पर उत्तर देना है। तो इसका तो भाई दो चैप्टर तैयार कर लीजिए, वीरा वीरेण पूज्यते और यहाँ पर कौन सा, यहाँ पर जो है वाराणसी चैप्टर, उन्हीं से पूछे जाएंगे, उन्हीं से पूछे जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा आसान है, पाँच सात दस तैयार कर लेंगे, दस आंसर आपके सीरीज से तो ये तैयार हो जाएगा, ठीक है ना। दस तैयार कर लेंगे तो ये तैयार हो जाएगा। यहाँ पर दस क्वेश्चन तैयार कर लीजिए आपका, ये कितना नंबर, यहाँ पर ये चार नंबर का यहाँ पर पूछा गया था, झूठ नहीं बोलूंगा, दो हज़ार चौबीस में आपका दो नंबर का पूछा जाएगा। देखिए कैसे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये है ना, यहाँ पर आठ नंबर में पूछा जाएगा, यहाँ पर थोड़ा इसको मैं पॉइंट कर देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो नंबर का ये पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो ये दो नंबर का आपका 2024 में आप पूछा जाएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। अब देखिए निबंध आपका, निबंध यहाँ पर दिया गया है, तो निबंध यहाँ पर नौ नंबर का पूछा जा रहा था 2000 यहाँ पर तेईस में, और 2024 में जो आपका पूछा जाएगा यहाँ पर सात नंबर का आपका पूछा जाएगा। देख लीजिए आप लाइव, और सात नंबर का पूछा जाएगा तो चार निबंध तैयार कर लीजिए। ये जो चारों दिए हैं इसको मतलब लिखने का रोज प्रैक्टिस कर लीजिए। पहला देश प्रेम, आतंकवाद की समस्या और समाधान, प्रदूषण और मानव जीवन, और एक है जनसंख्या लाभ और हानि, इसको छोड़ दीजिए, जनसंख्या लाभ और हानि को तैयार कर लीजिए। कोई सा भी पेपर उठाकर देख लेंगे, ये चारों में से एक जरूर रहेगा, जनसंख्या लाभ और हानि लास्ट वाला, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए मॉडल पेपर में भी यही पूछा गया होगा, देखिए यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ, पर्यावरण संरक्षण के उपाय, आतंकवाद के कारण और निवारण, जनसंख्या लाभ और हानि, ना, नारी सशक्तिकरण। तो एक ही का देना है, एक विषय पर आपको निबंध लिखना है, चारों को तैयार कर लोगे तो एक तो जरूर रहेगा और एक को लिख ले जाओगे, यानी कि सात नंबर ये फिक्स हो जाए हो जाएंगे, यानी कि दो नंबर ये यहाँ पर संस्कृत खंड के, संस्कृत के उत्तर के और सात नंबर ये फिक्स हो गए, सात नंबर निबंध के। अब देखिए अब देखिए यहाँ पर एक और आएगा आपका दस नंबर में, प्रश्नोत्तर दस में ये जो दो नंबर यहाँ के कम कर दिए गए हैं और यहाँ के दो नंबर कम किए गए हैं, तो इसको कहीं ना कहीं ऐड करना पड़ेगा ना, यहाँ के भी दो नंबर, तो चार नंबर कहीं ना कहीं ऐड करना होगा। तो बोर्ड ने एक पत्र लेखन लिखने को दिया है, पत्र लेखन पर अभी अभी वीडियो बनाया हूँ, जस्ट अपलोड कर दूंगा। यहाँ पर देखिए ये, ये दोनों पत्र लेखन तैयार कर लोगे तो गारंटी है कि यही पूछे जाएंगे। अपने विशेष रुचियों के उल्लेख मित्र को पत्र लिखना है और यहाँ पर किसी भी अधिकारी को पत्र लेखन ऐसा बता दिया हूँ कि चाहे कोई सा भी आ जाए दुनिया का पत्र लेखन, उस ठीक से आप लिख ले जाओगे। तो बस उस वीडियो को देख लेना, चार नंबर ये भी फिक्स हो जाएगा। वीडियो को देख लेना, डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक दे दूंगा, यहाँ पर चार नंबर ये भी फिक्स हो गए। जोड़िए यहाँ पर टोटल नंबर जोड़िए, तो भाई साहब जोड़िए, यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर मेरे कैलकुलेशन में विश्वास नहीं होगा, मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूँ, मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूँ और सबको जोड़ता हूँ, सबको जोड़िए। यहाँ पर चौदह, यहाँ पर चौदह प्लस यहाँ पर पाँच प्लस यहाँ पर सात और प्लस यहाँ पर तीन और यहाँ पर प्लस यहाँ पर पाँच और पाँच दस, यहाँ पर यहाँ पर दो और सात कितने हो गए नौ और नौ चार तेरह, यहाँ पर तेरह, यहाँ पर बावन नंबर बिल्कुल फिक्स करा दिया कि नहीं करा दिया, और दो नंबर अधिक भी कराया, यानी कि अपने कहने के हिसाब से दो नंबर अधिक और फिक्स करा दिया, ठीक है ना। तो बावन नंबर आपका बिल्कुल से आसान तरीके से फिक्स हो गया कि नहीं हो गया, बस इन्हीं को तैयार करना है। और ऐसे ही अब देखिए यहाँ पर देखिए अभी पूरा का पूरा नंबर फिक्स करा देता हूं। अभी देखिए यहाँ पर ये गद्यांश वाला आएगा ना, तो गद्यांश में यहाँ पर देखिए यहाँ पर अच्छे से आपको अच्छे से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद यहाँ पर करना क्या है कि जितने भी गद्यांश आपके दिए गए हैं चैप्टर के, उनके लेखक का नाम और चैप्टर का नाम अच्छे तरीके से याद कर लेना और संदर्भ उसी तरीके से हो गया। और गद्यांश का व्याख्या ज़्यादा कुछ होता नहीं है, हिंदी में एकदम सुस्पष्ट खड़ी बोली में रहता है, उसको बढ़ा चढ़ा कर लिख देंगे हो जाएगा। पद्यांश वाला थोड़ा आपको तैयार करना होगा, पद्यांश का थोड़ा अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ये सारी चीज़ें बिल्कुल हिंदी का पेपर कुछ नहीं है, पैटर्न समझ गए तो बिल्कुल आप फोड़ दोगे, हिंदी के पेपर में फोड़ दोगे। और इस चैनल से जुड़ जाइएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो, और यहाँ से जुड़ जाइएगा। बहुत अच्छे से तैयारी कराता हूँ, खुद बानवे दशमलव छः सात परसेंट यूपी बोर्ड में लाया हूँ, तो बहुत अच्छे से तैयारी कराऊंगा आपका। यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से समझाऊंगा। यहाँ पर हिंदी का बहुत ज़्यादा आसान होता है, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। तो बस आज के इस वीडियो में इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो में मिलने का तो मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।